हाय दोस्तों, आज आपके लिए अपडेट है भारतीय railway malgodam से संबंधित। आइए, आपका स्वागत है MISHRA JI INDIAN RAILWAY NEWS में। आज आप श्रमिक भाई के लिए महत्वपूर्ण अपडेट है, जान लें। सबसे पहले मैं आप सभी को बता दूं दोस्तों, जैसा आप सभी देख पा रहे हैं श्रमिकों, आज खुशखबरी, तो दोस्तों बिल्कुल आप सभी के लिए खुशखबरी है। गैंग लिस्ट जमा हो रहा है, हो चुका है NFR ZONE की बड़ी उपलब्धि। तो दोस्तों बहुत सारे, अ, जो है, अ, श्रमिकों का, बहुत सारे माल गोदाम का जो है गैंग लिस्ट कंप्लीट हो चुका है, जमा हो चुका है। तो जानते हैं इस वीडियो में कहाँ की है ये, अ, बातें और, अ, कैसे हुआ है ये कंप्लीट, सभी बातें इस वीडियो में जानने को मिलेगा। तो वीडियो लास्ट तक देखें जिससे पूरी जानकारी आप सभी को मिल पाए।
जो श्रमिक भाई अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि आप सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएँ, जो कि सही टाइम पे आपको सही न्यूज़ जो है मिलता रहेगा।
चलिए दोस्तों शुरू करते हैं और देखते हैं क्या है। सबसे पहले मैं आप सभी को बता दूं दोस्तों, जैसा आप सभी देख पा रहे हैं कि श्रमिकों आज खुशखबरी और गैंग लिस्ट जमा हुआ, NFR ZONE बड़ी उपलब्धि। तो दोस्तों मैं बता दूं कि, अ, NFR ZONE, अ, कुछ पीछे चला था और लेकिन आज अभी सबसे आगे है। और जो, अ, गैंग लिस्ट स-, अ, छः जोनों का जमा करना था उसमें एक जोन का जो लग-, कंप्लीट हो चुका है। लगभग कंप्लीट तीन से चार दिनों के अंदर जो है सारी चीज़ें जमा होने का काम होगा। और ये बड़ी उपलब्धि जो है NFR ZONE में, इसका मुख्यालय जो है दोस्तों गुवाहाटी में है और यहाँ असम बहुत सारे, अ, जो है इसमें लगता है। अगर आप नहीं जानते हैं कि NFR ZONE में कौन-कौन सा है तो सर्च भी कर सकते हैं, कई वीडियो हमने बनाया है। और बंगाल भी इसमें लगता है, असम लगता है और भी गुवाहाटी बहुत सारा है और वहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों, मणिपाल भी। तो ये सारी चीज़ें हैं और वहाँ के श्रमिकों को लगभग कंप्लीट हुआ है। लेकिन मैं बता दूँ आपको, यहाँ सीख लेनी चाहिए NFR, यहाँ देख सकते हैं नॉर्थ फॉर्चून रेलवे से और तस्वीर वहीं की है। तो दोस्तों यहाँ सीख ये लेनी चाहिए कि असम में किस प्रकार, अ, की बातें थी, संघ का विद्रोह हुआ, वहाँ पर कुछ, अ, नए यूनियन, अ, बनाया गया, कुछ ग-, संगठन हुआ, विद्रोह हुआ, लिंक नहीं हुआ, र-, रजिस्ट्रेशन होने में दिक्कतें आ रही थी और, अ, लेकिन सारा चीज़ जो है संघ ने कंप्लीट कर और वहाँ सारा चीज़ सही किया। और उसके बाद आज जो है गैंग लिस्ट जो है जो सरकार को जमा करनी है और जो मनोरंजन कुमार पासवान राष्ट्र प्रभारी के द्वारा डेट दिया गया है दिसंबर फर्स्ट वीक का, उसमें एक जोन सिर्फ खरा उतरी है और दूसरी कोई जोन की अभी जो है बातें नहीं आई है कि उसका गैंग लिस्ट कंप्लीट हुआ है। और ये मुख्य कारण रहा है, अ, जो संघ का स्टेप रहा, संघ का कहना था कि अगर गैंग लिस्ट कंप्लीट करके अगर जमा नहीं हुआ तीस दि-, अ, तीस नवंबर से पहले तो आप सभी को, अ, उसमें जितने अधिकारी थे सभी को निष्कासित करने की बात की। ऐसी नहीं बा-, बात थी कि एक माल गोदाम की, बहुत सारे माल गोदाम का कंप्लीट हो चुका था, लेकिन कुछ ऐसे माल गोदाम थे, कुछ ऐसे जगह थे जहाँ पर कंप्लीट नहीं हुआ था। अधिकारियों की गलती से उनको जो है बर्खास्त करने की जो धम-, धमकी मिली संघ की ओर से, और वो भी कंप्लीट हुआ।
और असम थोड़ा सा पीछे था, असम में भी कंप्लीट कराने का काम किया दोस्तों। अब बस दो चार दिन या एक सप्ताह के अंदर जो है ये NFR ZONE का गैंग लिस्ट जमा होगा और अब दूसरा नंबर कौन आता है नहीं आता है, लेकिन सबसे आगे कोई आया है तो NFR ZONE आया है और वहाँ के श्रमिकों के लिए ये एक बड़ी बात है, एक खुशखबरी है। और इस तरह का आपको जो तस्वीरें हैं मिलेगी, ये सभी चीज़ें जो है ऑफिशियल वर्क करके जो है सभी चीज़ें सबमिट करने का काम करेंगे NFR ZONE के पदाधिकारी, जो संघ के पदाधिकारीगण हैं, सभी का गैंग लिस्ट जमा हो रहा है। तो दोस्तों ये ताज़ा खबर थी आप सभी के लिए। और आप सभी भी अगर देश के कई जगह से है, छत्तीसगढ़ को भी इससे सीख लेनी होगी कि किस तरह असम और छत्तीसगढ़ में बातें हुई थी, लेकिन आज जो है असम सही हो चुका है और छत्तीसगढ़ वहीं का वहीं पीछे है। तो वो सब श्रमिकों का एक तो संगठन का भी बात होना चाहिए, संघ भी स्टेप लेगी तो वहाँ भी होगा। दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ नई जानकारी के साथ। वीडियो आज का पसंद आया हो तो लाइक करें, हमें सपोर्ट करना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।